ओम शांति। आज आपका नवासीवें दिन का वरदान एटी नाइन्थ डे और आज के वरदान में परमपिता परमात्मा हमें बताते हैं कि इस समय कलयुग के अंत में जब मुझे आना पड़ता है इस धरती पर कि क्योंकि चारों तरफ त्राही त्राही होती है। आपकी महाविश्व युद्ध नंबर वन, महाविश्व युद्ध नंबर दो हो चुका होता है तो मुझे धरती पर आना पड़ता है क्योंकि सारी आत्माओं की कंडीशन बिल्कुल ही खराब हो जाती है। मेरे सारी आत्माएँ बच्चे आपस में घृणा, नफरत, लड़ते, धर्म के नाम पर लड़ाई कर रहे होते हैं। स्त्री की कोई इज्जत नहीं रहती है कलयुग में। स्त्री को केवल अश्लील तरीके से देखा जाता है। तब जाकर के मैं धरती पर आता हूँ और वही सतयुगी देवी देवताओं का राज्य फिर से स्थापन करता हूँ, जहाँ पर लक्ष्मी नारायण एक समान थे, जहाँ पे डेइटीज एक समान थे, कोई भेदभाव नहीं था, राम सीता एक समान थे, जहाँ पर आपके कृष्ण राधे एक समान थे, ना राधे को नीचा ना ऊँचा समझा जाता था। तो उस दुनिया को स्थापन करने आता हूँ, लेकिन उसमें विघ्न काफी पड़ते हैं और उस विघ्नों को हटाने के लिए मेरा ज्ञान ही मुझ बच्चों को, मेरे बच्चों को सही दिशा दिखाता है। तो देखें आज परमात्मा हमें क्या दिशा देते हैं। तो आज के वरदान में बाबा कहते हैं, एक लगन एक भरोसा, एक लगन एक भरोसा। ये कलयुग चल रहा है। कलयुग में कोई भी आत्मा पवित्र नहीं है, किसी के अंदर संपूर्ण शक्ति नहीं है कि वो कह सके कि मेरे पास में ज्ञान संपूर्ण है, चाहे वो सारे शास्त्र ना पढ़ चुके हो वो आत्मा। शास्त्रों में भी परमात्मा कहते हैं संपूर्ण ज्ञान होता तो आज ये दुनिया नरक ना होती, कलयुग ना होती। तो इसलिए मुझे आना पड़ता है जब धर्म की गलानी, धर्म की बेइज्जती हो जाती है, धर्म में खोट, धर्म के वजह से आज आपस में झगड़े होते हैं, तब मुझे आना पड़ता है। नहीं तो सोचिए, इतने शास्त्र होते हुए भी, इतने धर्म होते हुए भी आज दुनिया में अशांति क्यों है? इसका मतलब सच्चा जो धर्म है उसकी कहीं ना कहीं पहचान में कमी है, जिसको पूरा करने परमात्मा धर्म रक्षक और धर्म को सिखाने वाला परमपिता परमात्मा धरती पर आता है। और आज परमात्मा क्या कहते हैं? एक लगन, एक भरोसा, एक रस अवस्था द्वारा, एक रस अवस्था यानी कि आज मूड अच्छा, कल मूड बुरा, आज किसी से खुश, किसी फिर किसी से दुख, आज संतुष्ट है अपने आप से, कल अपने आप से असंतुष्ट। कल के वरदान में भी था, कभी किसी को संतुष्ट कर पाए, किसी ने आपके बारे में अच्छा नहीं बोला तो आप फिर उससे घृणा करना शुरू कर दें, वो एक रस अवस्था नहीं हुई।
द्वारा सदा निर्विघ्न बनने वाले निवारण स्वरूप भवा, निर्विघ्न, है ना। गणेश जी को क्या कहते हैं? विघ्न विनाशक। तो विघ्न कब आते हैं? जब हमारे मन में उछाल आता है, कभी मूड अच्छा कभी मूड बुरा, कभी गुणवान कभी विकारी, है ना, गुणहीन। तो कभी हम अच्छे गुण को इस्तेमाल करते हैं, कर्म अच्छे करते हैं, कभी बुरे कर्म कर देते हैं। जब हम विकारों को इस्तेमाल करते हैं, क्रोध, अहंकार, ईर्ष्या को इस्तेमाल करते हैं, गुणहीन हो जाते हैं, तब जाके हमारे ऊपर विघ्न आते हैं या ग्रहचारी आती है। हम सोचते हैं कि कोई अंगूठी पहन लेंगे तो ग्रहचारी हट जाएगी। परमात्मा कहते हैं मेरी शक्तियां अपनाओ, मेरे गुणों को अपनाओ, तो वो अंगूठी पहनने की जरूरत नहीं है। वो गुण, वो शक्तियां और मेरे से आत्मा समझ करके ध्यान में बैठना ही वो सब कुछ है जो कि आपको चाहिए आपकी ग्रहचारी हटाने के लिए। तो फिर परमात्मा कहते हैं एक्सप्लेनेशन में, सदा एक बाप की लगन, है ना। लगन किसकी? परमात्मा की लगन में रहना, इंसान की लगन में नहीं, चीज़ों की लगन में नहीं। आज दुनिया धन की लगन में, इंसान की लगनों में, वस्तुओं में लगाव में फंसी हुई है, इसलिए दुखी है। सदा एक बाप की लगन, बाप के कर्तव्य की लगन। परमात्मा कर्तव्य क्या है? दुनिया को पवित्र बनाना। तो उनका जो कर्तव्य वो मुझ बच्चे का, मुझ आत्मा का भी वही कर्तव्य बनता है। तो उसके लिए पहले मुझे अपनी स्थिति बनानी है, क्योंकि मैं शांत स्वरूप तो दुनिया शांत स्वरूप मेरे आसपास की, तो वो भी एक परमात्मा को मदद करना जैसा हो गया। तो पहले अपनी स्टेज तो बनाए। तो सदा एक बाप की लगन, बाप के कर्तव्य की लगन में ऐसे मगन रहो जो संसार में कोई भी वस्तु या व्यक्ति है भी ये अनुभव ही ना हो। हम ज़्यादातर कहते हैं ये व्यक्ति ना होता मेरे जीवन में तो मैं आज मेडिटेशन अच्छा कर पाता या कर पाती, ये वस्तु होती या ये जगह में पैदा होती या ये गर्मी क्यों है या सर्दी जगह होती तो अच्छा होता मेरे लिए, मैं मेडिटेशन कर पाता या कर पाती। वो कितने लकी हैं, उनके पास में सेंटर है तो कितने लकी हैं वो मेडिटेशन कर पाते हैं। उनके पास में इंटरनेट अच्छा है तो वो हर दिन मुरली सुन पाते हैं या गाने सुन पाते हैं, मेरे पास में फ़ोन अच्छा नहीं है, इंटरनेट अच्छा नहीं है। तो कई बहाने होते हैं हमारे पास में आगे ना बढ़ने के लिए, अपनी स्थिति अच्छी ना करने के लिए। तो परमात्मा कहते हैं ना वस्तु ना व्यक्ति, केवल अपने आप को आत्मा और मुझ परमात्मा को याद करो। क्योंकि अंतिम समय, कलयुग के महाकाल के समय, एपोक्लिप्स के समय, महाविनाश के समय, ये सारे साधन सुविधाएं व्यक्ति कोई नहीं होंगे आपस में सामने आपके। उस समय सिर्फ मैं आत्मा और मेरा बाबा शिव परमात्मा, बस। तो बाबा कहते हैं ऐसे एक लगन एक भरोसे में एक रस अवस्था में रहने वाले, एक रस मतलब मूड आज अच्छा कल बुरा नहीं, आज किसी से खुश फिर किसी से दुखी, वो बातें नहीं, जैसे हमने बात करी अभी थोड़ी देर पहले। एक रस अवस्था में रहने वाले बच्चे सदा निर्विघ्न बन चढ़ती कला का अनुभव करते हैं। उनको कोई विघ्न नहीं आता। जैसे विघ्न विनाशक कहते हैं ना गणेश जी को, तो उनके सामने कोई विघ्न नहीं आते, क्योंकि वो गुणों को इस्तेमाल करते हैं, शक्ति को इस्तेमाल करते हैं जो परमात्मा की हैं।
है ना? और वो बुरे कर्म नहीं करते, बुरे कर्म करते हैं तो ग्रहचारी चढ़ती है। किसी को आपने बुरा बोला तो वो आत्मा आपसे बदला लेगी, तो ग्रहचारी चढ़ गई आपके ऊपर। तो इसका मतलब ये नहीं कि आप अंगूठी पहनना शुरू कर दो तो आपके ऊपर कोई ग्रह ना चढ़े। आप गुण को अपनाओ, शक्तियों को अपनाओ, तो अंगूठी अंगूठी पहनने की भी जरूरत नहीं है आपको। तो परमात्मा कहते हैं मुझसे मेडिटेशन में बैठो, मेरी याद में। फिर क्या कहते हैं बाबा, वे कारण को परिवर्तन कर निवारण रूप बना देते हैं। वो बहाने नहीं मारते हैं कि आज मेडिटेशन इसलिए नहीं हुई, आज इसके कारण मैं मेडिटेशन नहीं कर पाया, आज ये ज्ञान में पढ़ नहीं पाया, मुरली नहीं पढ़ पाया, इसने लेट कर दिया, उसने टाइम पे ये नहीं किया। कोई बहाना नहीं करते। वो एक रस अकेले चलते रहते हैं, एक बाप और मैं आत्मा और दूसरा ना कोई। तो कारण को देख कमजोर नहीं बनते, वो निवारण स्वरूप बन जाते हैं, सॉल्यूशन स्वरूप, नॉट एक्सक्यूज स्वरूप। तो आप सोचिएगा गहराई से इसके बारे में, अपने जीवन में किस किस को आपने कारण बनाया हुआ आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, और उनको हटाएं, और एक बल एक भरोसा, बस। इसके साथ में आपका दिन शुभ हो, स्वस्थ रहें। ओम शांति।